आपने Google, Apple या Amazon में देखा होगा कि कुछ खास words इन devices को Passive Mode से Active Mode में कर देते हैं जैसे Apple में Hey Siri कहकर Apple Phone को या Alexa कहकर Amazon Echo को आप Ready कर देते हैं इन words को Wake words कहते हैं जिनको सुनकर ये devices आगे आने वाली voice commands को प्रोसेस करने के लिए Ready हो जाते हैं ये functionality Machine Learning पर आधारित है और हम Google Teachable Machine और Scratch इस्तेमाल करते हुए Siri, Alexa या Google Home जैसा voice commands based system बनाना सीखते हैं Lights on Voice command से न केवल हम sprites को control करेंगे Scratch को Microbit से connect करके हम Microbit को भी Voice command से operate करेंगे Lights on Off ये project बनाने के लिए सबसे पहले हमारे को Teachable Machine में एक Machine Learning का model बनाना होगा जो model हम बना रहे हैं वो sound based model है Teachable Machine में Machine Learning models कैसे बनाते हैं ये मैं अपने एक और वीडियो में समझा चुका हूँ जहां हमने एक Artificially Intelligent कार बनाई थी इस project के लिए मैंने Teachable Machine में जो model बनाया है उसमें मैंने model को background noise और फिर कुछ classifications या labels पर train किया है जैसे Hey Toby, Lights on, Play Music, Thanks Toby और Off ये सारे keywords record करने के बाद हमने model को train किया और फिर हमने model को export किया और फिर हम scratch के एक specific version जो की इस URL पर available है stretch3.github.io यहां पर हम अपने Teachable Machine model को call करेंगे हम scratch का ये version इसलिए use कर रहे हैं क्योंकि यहां पर हमारे को वो extensions मिल जाते हैं जो हमें चाहिए एक है ये Teachable Machine का extension और एक है ये microbit more का extension scratch में by default एक और microbit का extension है पर ये जो default extension है इसमें बहुत limited commands है microbit more extension में हमारे को microbit control करने की बहुत सारी commands मिलती है और ये भी मैंने अपने artificial intelligent car वाले वीडियो में समझाया है तो यहां पर मैं पहले ये Teachable Machine का extension add कर रहा हूँ तो हमारे को ये सारे programming blocks मिल जाते हैं और अभी हम यहां पर image based machine learning model नहीं sound based machine learning model यूज़ कर रहे हैं तो यहां हमारे को सबसे पहले जो हमारा हमने model बनाया है उसको call करना है तो जब आप अपना machine learning model train कर लोगे और उसको export कर लोगे तो आपको URL मिलेगा मेरे case में URL है ये और इसके बाद अगर मैं यहां पर कह रहा हूँ कि when green flag is clicked call this model और अभी जब sound label पे मैं ये drop down दबा रहा हूँ तो यहां पे हमारे को कोई भी label नहीं मिल रहा है पर जब मैं एक बार इस model को call कर लेता हूँ यानि कि ये model चल जाता है तब हमारे को यहां पर जो हमने teachable machine में labels को train किया था hey toby lights on play music ये सारे labels हमारे को अब यहां मिल रहे हैं एक बार हमारा model train हो गया और हमने scratch में उसको call कर लिया तो उसके बाद हमारे को cable straightforward scratch की commands देनी है कि अगर sound label specific हो जैसे hey toby तो हम क्या चाहते हैं कौन सी commands execute हो तो ये execute करने के लिए actually मैं ये scratch ये sprite नहीं use करना चाहता हूँ मैंने कुछ और यहां पर sprites तयार करी है basically idea था कि हमारे पास एक obedient dog है call toby जिसको जब हम commands देते हैं तो वो हमारी commands मान लेता है तो मैं ये वाली commands यहां toby की sprite पे copy कर रहा हूँ और फिर मैं इसको delete कर रहा हूँ और यहां पर हम size 50% कर रहे है और उसके बाद मैं costumes में जाके यहां dog के अलावा फिर एक dog to जो obedient हमारा dog है उसकी sprite भी add कर रहा हूँ तो हम basically क्या चाहेंगे कि जब हमारा system voice command सुनने सुन रहा है तब यह वाली sprite होगी और जब execute करेगा तो obediently यह वाली sprite हमारे को visible हो जाएगी तो इसके बाद हम फिर यहां पर code लिख रहे हैं कि when sound label hey toby is received तो हम क्या चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि अगर पहले जो costume थी जब program शुरू हो रहा है तो costume है dog 1 और जब हमारे को यह sound label hey toby मिलेगा तो हमारी जो costume है वो बदल जाएगी तो वो हो जाएगी dog 2 मैं इसको test करता हूँ hey toby हम फिर यह कर सकते हैं कि control में एक second वो इस posture में रहे और उसके बाद वापस जो dog 1 costume है वो वापस आ जाए तो अगर हम दोबारा try कर रहे हैं hey toby तो यह हमारी जो voice command है वो चल रही है अब इसी तरीके से मान लिया जाए कि मैं इसको duplicate कर रहा हूँ और अब हम next यहां लगा रहे हैं let's say play music तो हम चाहते हैं कि जब play music command हो तो कुछ चीज execute हो जाए तो for example हम कोई music बजाना चाहते हैं तो मैं sounds में जाके यहां sound add कर रहा हूँ loops में hip hop तो मैं यहां पर code लिख रहा हूँ कि when sound label this is received तो let's say again costume obedient वाली आ जाए और उसके बाद जो हमारी hip hop sound है that gets played until done हम इसको test करके देख सकते हैं play music आपने अगर notice किया तो जब मैंने play music कहा तो यह वाली command भी जो है हमारी वो execute हो रही है यानि कि जो model है उसको कहीं पर hey toby भी सुनाई दे रहा है तो यह चेक करने के लिए पहले तो हम teachable machine के blocks में यह sound label को on कर देते हैं तो जब हम यह on कर देते हैं तो उसके बाद जो भी sound label machine recognize कर रही है वो यहां पर हमार को दिख जाएगा जैसे अगर मैं कहता हूँ hey toby play music तो बीच बीच में background label यहां पर दिख रहा था और हो सकता है कि कभी कभी जैसे अभी यह lights on हमारा machine learning model गलत recognize कर रहा है हम lights on नहीं भी बोल रहे हैं पर वो तब भी lights on को recognize कर रहा है तो अगर machine आपका machine learning model ठीक नहीं काम कर रहा है तो इसको deal करने के हमारे पास कुछ तरीके हैं तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर एक और block त्यार कर देते हैं कि अगर sound label जो है वो background noise हो क्योंकि background noise काफी हमारे model को सुनाई दे रही है तो हम उसमें चाहते हैं कि हमारा model कुछ ना करे केवल dog one की costume में रहे because background noise means there is no command इस model को और accurate बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि जो confidence level है हर sound का हम उसके हिसाब से commands का execution कर सकते हैं तो यह समझने के लिए अगर मैं वापस यह teachable machine के model में जा रहा हूँ तो यहाँ पर यह output है हमारी model की और जैसा आप देख सकते हो कि जब मैं हिंदी में बोल रहा हूँ तब भी कुछ-कुछ चीज़ें अपने आप यहाँ पर model recognize कर रहा है तो इसको ठीक करने के लिए पहली चीज़ तो हम यह कर सकते हैं कि हम यहाँ पर जाके और samples जो हैं वो record कर दें और हर category के लिए और samples record करने के बाद हम model को दुबारा train कर दें और even जब हम model train कर रहे हों तो हम यहाँ पर जो epochs हैं मैंने 100 epochs के लिए इसको train किया था तो आप इन epochs को भी बढ़ा सकते हो आप जितना epochs बढ़ाओगे उतना ज़्यादा time लगेगा इस model को train होने में पर हम अभी क्या कर सकते हैं कि जब हम इसको test कर रहे हैं तो for example अगर मैं कहता हूँ hey Toby, lights on, play music, तो हमारे को यहाँ पर यह confidence score मिल रहा है और हमारा model although काफी चीज़ें गलत recognize कर रहा है पर जब मैं वो specific keywords बोल रहा हूँ जैसे play music, तो वो almost 95% accuracy के साथ उसको समझ रहा है कि वो play music है तो हम इस confidence threshold को, हम इस confidence level को अपने program में add कर सकते हैं उसको ज़्यादा accurate बनाने के लिए तो यह जो confidence of sound यह वाली हमारी command है, हम इसको अपनी सारी commands में add कर सकते हैं तो हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि control में जाके मैं एक conditional statement बना रहा हूँ कि if the, हम कहना चाहते हैं कि यह जो hey Toby है यहाँ पर, तो hey Toby, इसका confidence level कितना है तो अगर मैं अभी यहाँ click कर रहा हूँ, तो यह confidence level केवल 18% है, 0.18 और अगर मैं बोलता हूँ, hey Toby, hey Toby, तो यह जैसे 67% accuracy के साथ इसने recognize किया कि command थी, hey Toby तो हम इस confidence score को use कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर operators में जाके command डा रहा हूँ, check करने के लिए कि if the confidence score of hey Toby is more than let's say maybe 0.8 और maybe 0.85 यानि कि 85% model sure है, तब ही यह commands execute होंगी और यही चीज फिर मैं repeat कर सकता हूँ, कि मैं यहाँ पर फिर से control में जाके, एक conditional statement ला रहा हूँ और मैं इसको duplicate करके, यहाँ कह रहा हूँ कि if the confidence of play music is, यहाँ पर actually मुझे greater than की command चाहिए not less than operators में जाके, यहाँ पर greater than की command ला रहा हूँ, कि if the confidence score is greater than 0.85 तब हम चाहते हैं कि यह command जो है, हेटो भी, यह commands execute हूँ, और इसी को मैं duplicate करके, यहाँ कह रहा हूँ कि if confidence of play music is more than 85%, तब ही यह commands execute हूँगी, मैं यह जो background noise है, इस मैं नहीं डाल रहा हूँ, क्योंकि by default सभी कुछ background noise है, तो इसको हम फिर से अब model को test कर सकते हैं, हेटो भी, हेटो भी, play music, तो अब जो हमारे बागी के जो sound labels हैं यहाँ पर, lights on, play music, etc, यह सब हम accordingly यहाँ पर sprites बना के उनको हम similar way में execute कर सकते हैं, तो rather than कि मैं वो बनाओ, मैं आपको next समझाता हूँ, कि अगर हमारे को इससे microbit को connect करना है, तो वो हम कैसे करेंगे, तो microbit connect करने के लिए मैं यहाँ, वो अपस extensions में जाके, यहाँ microbit more का extension ला रहा हूँ, microbit को हम pair कैसे करते हैं, यह मैं एक और video में समझा चुका हूँ, essentially आप microbit-more.github.io में जाओगे, और यहाँ पर आपको एक यह program मिलेगा, microbit program, इसको download करोगे, तो एक hix file है, जिसको आपको अपने microbit में transfer करना है, जब आप यह सब कर लोगे, तब हम यहाँ पर command लिख सकते हैं, मैं teachable machine से command ला रहा हूँ कि, when the sound label received is lights on, तब हम चाहते हैं कि microbit में हम किसी एक digital pin को high कर दें, तो यहाँ पर मैं कहे रहा हूँ कि, make the pin 0 to high, और इसी को duplicate करके मैं कहे रहा हूँ कि, अगर sound label है off, तो make this digital pin low, फिर मैं यहाँ पर microbit more के extension में, यह exclamation mark की icon दबा रहा हूँ, तो मुझे यह pop-up मिल रहा है, to pair my microbit, तो मैं इसको pair कर रहा हूँ, और जब यह pair हो गया है, successfully, तो अब हम देख सकते हैं, कि अगर मैं यहाँ पर command दूँगा, light on, off, light on, off, तो आप देख सकते हो, कि जो हमारा microbit है, हम उसको भी voice operated commands से operate कर पा रहे हैं, by using machine learning, यह हमारा complete code है, यहाँ पर मैंने जो सारे हमारे labels थे, उनको एक forever loop में डाल दिया है, और मैं अलग-अलग conditional statements यूज़ करके, same चीज़ चेक कर रहा हूँ, कि अगर background noise है, तो क्या करना है, और अगर आपका model ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो आप अगेन यहाँ पर जो confidence level का हमारा command थी, हम उसको यहाँ पर भी use कर सकते हैं, lights on, off, lights on, off, यहाँ मैंने lights को control करने के लिए, एक ghosting effect डाला हुआ है, ताकि जब bulb on और off हो, तो वो dim होके on हो, और dim होके off हो, इस किसम के effects और sprites को कैसे control करते हैं, यह सब मैं अपने scratch की जो मेरी tutorial series है, उसमें समझा चुका हूँ, इस video का main purpose था समझाना, कि आप कैसे machine learning के models को scratch में use करते हुए, बहुत interesting projects बना सकते हो, I hope आपको यह video पसंद आया,